देखिए स्टूडेंट्स, जो हम आज शुरू करने वाले हैं वो शुरू करने वाले हैं five important questions from indefinite integration की सीरीज। ये सीरीज चल रही है five important questions from indefinite integration, जिसमें से पहला इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है वो है integration root x d x upon root a cube minus x cube. इसको सॉल्व करना है आपने, इसका इंटीग्रल निकालना है। देखते हैं कैसे करेंगे। देखिए हम क्या करने वाले हैं, बहुत अच्छा क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन इतना इजी नहीं है, एक टाइप से ये थोड़ा सा ट्रिकी है, है ना। तीन चार स्टेप्स में ये क्वेश्चन खत्म हो जाएगा, लेकिन शुरुआत कैसे करनी है यहीं पर ही बच्चे फंस जाते हैं। इसको कुछ भी करो, इसमें अगर आप पार्शियल लगाओगे तो भी नहीं होगा, इसमें अगर डायरेक्ट सब्सटीट्यूट करोगे इसको एस टी तो भी नहीं होने वाला, इसमें कोई रेशनलाइजेशन करोगे तो भी नहीं होगा। तो इसमें कुछ भी करोगे तो ये नहीं होने वाला। केवल एक ही ट्रिक से इसको करा जाता है, वो ट्रिक मैं बताता हूँ आपको। और एक चीज़ और बताऊँ, ये क्वेश्चन बोर्ड में आया हुआ है, ठीक है, तो इसको ध्यान से समझिएगा क्योंकि ये कभी भी दोबारा से आ सकता है। देखते हैं कैसे, क्या ट्रिक है इसमें। तो ये ट्रिकी क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन हर बुक में आपको स्टूडेंट्स मिलेगा भी नहीं, है ना। हर बुक में ये नहीं मिलेगा, इवन आर डी शर्मा में भी ये नहीं है, ठीक है, और भी हर बुक्स में बहुत कम मिलेगा। तो देखते हैं कैसे करेंगे इसको। तो मैं क्या करता हूं, इसमें रूट एक्स डी एक्स ऐसे ही रखा, रूट ए की पावर थ्री जो है इसको मैं ऐसा लिखूंगा, ए की power three by two into two, मतलब टू से मैंने मल्टीप्लाई करा, टू से डिवाइड करा ए की पावर में। और यही प्रोसेस मैं एक्स की पावर में भी करूंगा। एक्स की पावर जो थ्री है इसको भी मैं टू से मल्टीप्लाई करूंगा और टू से डिवाइड करूंगा। एक्स की पावर में जो थ्री है उसको टू से मल्टीप्लाई और टू से डिवाइड करा, ऐसी ए में भी जो थ्री था उसको भी टू से मल्टीप्लाई टू से डिवाइड करा। ओके, अब देन अब क्या करने वाले हैं देखिएगा, integration root x d x ऐसे ही रखा, अब मैं इसको ऐसा लिखूंगा, पूरे में रूट है, इसको मैं ऐसा लिखूंगा ए की पावर थ्री बाई टू का होल स्क्वायर, क्योंकि मल्टीप्लाई का मतलब ब्रैकेट भी होता है, ठीक है, माइनस ऐसी एक्स क्यूब को ऐसी रखा और एक्स की पावर थ्री बाई टू को ऐसी रखा, और जो ये टू है इसको मैं बाहर लिख के होल स्क्वायर कर दूंगा। मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं होगी, आपको समझ में आया होगा, क्योंकि इसको अगर अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये यही रहेगा और कैंसिल होके ये यही रहेगा। तो अभी तक कुछ क्वेश्चन में कोई छेड़छाड़ नहीं करी गई है, जैसा क्वेश्चन है वैसा ही हमने कुछ बनाया है, लेकिन दूसरे तरीके से अगर समझो तो बहुत कुछ इसमें चेंजेस आपको मिल गए हैं। अब हमने क्या करना है, बस हमारा काम खत्म हो गया यहां तक। अब अगर, अब अगर आप इसकी वैल्यू किसकी, इस x की पावर थ्री बाई टू की वैल्यू को t मानोगे तो ये क्वेश्चन खत्म हो जाएगा। बस यही ट्रिक है, यही स्टेप एक ट्रिकी स्टेप है, इसके बाद आप इजीली कर लोगे। देखो जैसे इसको t मानोगे, इसका d बाई डी एक्स करोगे तो ये न्यूमरेटर जो टर्म है ये रिप्लेस हो जाएगी एज t से। तो देखो x की पावर n का फॉर्मूला लगाओ, क्या होता है, n x पावर में n माइनस वन, ठीक है, इसका फोन आ गया, पावर में n minus one, d x equals to d t, okay. तो थ्री बाई टू एक्स की पावर में three by two minus one कर दोगे तो स्टूडेंट्स क्या आ जाएगा, एक्स की पावर वन बाई टू हो जाएगा। आप एलसीएम लेके चेक कर लेना, d x equals to d t. और फर्दर, फर्दर अगर हम मूव करें तो एक्स की power three by two as it is, x की पावर वन बाई टू है, इसको रूट एक्स कर सकते हैं हम, इसको क्या कर सकते हैं, root x d x equals to d t. और फाइनली अगर मैं यहाँ से रूट एक्स डी एक्स की वैल्यू निकालूं एलसीएम क्रॉस मल्टीप्लाई करके, तो टू डी टी और थ्री क्रॉस में नीचे आ जाएगा, तो ये आ गई रूट एक्स डी एक्स की वैल्यू। अब देखो रूट एक्स डी एक्स की वैल्यू जो भी आई है ये इन टर्म्स ऑफ टी, मैं इसको क्वेश्चन में रख दे रहा हूँ, क्वेश्चन में रख दे रहा हूँ स्टूडेंट्स, यहाँ तक था ना, तो यहाँ से तो मैंने खुद ही पुट करके कर रखा है, तो यहाँ तक हमने छोड़ा था, दोबारा से वैल्यू रख दो, integration root x d x की value two by three constant है तो integration से बाहर, और डी टी रहा, और डिनोमिनेटर में अंडर रूट ऑफ इसको देखो ए की पावर थ्री बाई टू का होल स्क्वायर माइनस इसको मैंने टी माना था तो टी का स्क्वायर। तो याद आ रहा है स्टूडेंट्स ये फॉर्मूला, एक फॉर्मूला होता है हमारे पास integration d x upon under root x square minus sorry a square where a is constant, a square minus x square, ये कांस्टेंट होता है ना, कांस्टेंट है, वेरिएबल ये है, a square minus x square, इसका फॉर्मूला होता है one upon two a log under root में है ना, हम्म, हम्म, अंडर रूट वाला ये नहीं होता है बेटा, इसका जो फॉर्मूला होता है ये होता है sine inverse, sine inverse x upon a, बहुत ही सिंपल फॉर्मूला है, sine inverse x upon a plus constant, plus constant c, ठीक है, प्लस कांस्टेंट सी। तो ये वाला हम फॉर्मूला यहाँ पे रख लेते हैं और आंसर आ गया। देखो टू बाय थ्री integration, इस integration का रिजल्ट इस फॉर्मूले से क्या आएगा, sine inverse x upon a, x क्या है यहाँ पे टी जैसा है, अपॉन ए, ए क्या है, ए कैसा लग रहा है आपको, ए की power three by two, clear, plus constant c.
क्लियर है? तो भाई इसको अंदर मल्टीप्लाई कर लो, तो two by three sine inverse x upon sine inverse t upon a की power three by two plus c. Clear? Okay, अब टी को, टी को दोबारा रिप्लेस करते हैं यार, क्योंकि हमारा आंसर तो पूरा, हमारा जो क्वेश्चन था एक्स के टर्म्स में है ना, तो हम इसको ऐसा नहीं छोड़ सकते हैं। तो फाइनली हम क्या बोलेंगे, two by three sine inverse t, t की जगह स्टूडेंट्स, टी की जगह एक्स की power three by two upon a की power three by two plus c. ये आपका फाइनल आंसर हो गया। ठीक है, आप कुछ लोग ऐसा भी सोच रहे हो कि सर ये टू बाई थ्री सी से मल्टीप्लाई होके तो टू सी बाई थ्री होना चाहिए था, तो बेटा टू सी बाई थ्री तो होता, उसको एक हम नया कांस्टेंट मान लेंगे सी वन। ठीक है, आपकी मर्जी है, आप सी वन कह दो या सी कह दो, ठीक है, कांस्टेंट ही है वो। ओके, तो ये आपका इसका आंसर हो गया। बढ़ते हैं स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। फिलहाल इस क्वेश्चन को आप नोट करिए। मैं फिर से बता देना चाहता हूं, हमारे पास जो ये सीरीज चल रही है ये मेरे चैनल पे, ये चैनल का नाम आपके पास है set goals by Arjun Bisht, आपको ये चैनल मिल जाएगा यूट्यूब पे। और डिफ्रेंशिएशन की सारी वीडियोस इस चैनल पे आप देख सकते हो, बहुत अच्छा एक्सप्लेन कर रखा है, आपको ज़रूर समझ में आएगा। और integration भी एनसीईआरटी की पूरी की पूरी मैंने समझा रखी है, तो वो भी आप देखिए। और अगर आपको सब अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, अदरवाइज़ कोई बात नहीं है। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, क्वेश्चन नंबर टू।